पिछली कड़ी में हमने चर्चा की थी कि नवंबर पंद्रह में Humayun akabar को अपने साथ लेकर भारत अभियान के लिए चल पड़ा। उस समय Humayun का छोटा पुत्र मिर्जा हकीम केवल छह माह का शिशु था, जिसे Humayun ने kabul में ही छोड़ दिया था। ईस्वी 1540 में जिस समय Humayun भारत छोड़कर गया था, उस समय शेरशाह सूरी के राज्य का उदय हो रहा था और जब केवल चौदह वर्ष बाद Humayun वापस लौट रहा था, तब शेरशाह का राज्य किसी धूमकेतु की तरह अपनी चमक बिखेर कर लुप्त हो रहा था। इस समय शेरशाह सूरी की सल्तनत खंड खंड हो चुकी थी। बची खुची सल्तनत में भी तीन सुल्तान हो गए थे जो एक दूसरे के प्राणों के प्यासे थे। उन तीनों में से किसी को होश नहीं था कि Humayun रूपी आफत उनके सिर पर मंडरा रही है। Humayun के भारत में प्रवेश करने से पहले हमें शेरशाह सूरी के संबंध में कुछ चर्चा करनी चाहिए, जिसने ईस्वी 1540 में Humayun की सल्तनत छीनी थी। Humayun पर विजय प्राप्त करने के बाद शेरशाह सूरी केवल पाँच वर्ष ही शासन कर सका था। ईस्वी 1545 में कालिंजर दुर्ग पर किए गए अभियान में अपनी ही तोप के फट जाने से शेरशाह की मृत्यु हो गई थी। शेरशाह सूरी ने अपने शासन की पाँच साल की संक्षिप्त अवधि का अधिकांश भाग युद्ध के मैदानों में व्यतीत किया था और उसने आगरा तथा दिल्ली में कुछ महीने ही बिताए थे। इस कारण शेरशाह को अपनी सल्तनत को व्यवस्थित करने के लिए पर्याप्त समय नहीं मिला था। फिर भी भारतीय इतिहासकारों ने शेरशाह सूरी के शासन तंत्र, कर प्रणाली, अर्थव्यवस्था, भूमि प्रबंधन, न्याय व्यवस्था, यातायात व्यवस्था, कृषि प्रबंधन तथा सार्वजनिक निर्माण के इतने गुण गाए हैं कि भारत के इतिहास के आधे पन्ने शेरशाह सूरी के गुणगान से भर गए हैं और वह चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक महान तथा गुप्त सम्राट समुद्रगुप्त से भी अधिक सफल एवं महान ठहरा दिया गया है। इन इतिहासकारों के ग्रंथों को पढ़कर ऐसा लगता है कि आज भारत में शासन व्यवस्था के जो विभिन्न तत्व मौजूद हैं, वे शेरशाह सूरी द्वारा ही बनाए गए थे। उससे पहले भारत में कुछ भी नहीं था।
भारत के लोगों को न तो भूमि की नपाई करनी आती थी, न सड़कें बनानी आती थी, न सड़कों के किनारे पेड़ लगाने आते थे, न प्याऊ और धर्मशालाओं के बारे में कोई चिंतन मौजूद था, न कोई डाक व्यवस्था उपलब्ध थी। दूरस्थ व्यापार और वाणिज्य के बारे में तो मानो भारत में कोई सोच भी नहीं सकता था। शेरशाह सूरी की प्रशंसा में लिखा गया, अधिकांश अतिरंजित इतिहास साम्यवादी विद्वानों, मुस्लिम इतिहासकारों एवं समाजवादी चिंतन से ग्रस्त लेखकों द्वारा लिखा गया है। इन इतिहासकारों और लेखकों की सम्मति में शेरशाह सूरी की शासन व्यवस्थाओं का मुकाबला भारत का केवल एक ही शासक कर सकता था और वह था शेरशाह का परवर्ती बादशाह जलालुद्दीन मोहम्मद akabar. भारतीय इतिहास लेखन की दृष्टि से यह एक शर्मनाक स्थिति है, किंतु अन्य भारतीय इतिहासकारों ने भी इन इतिहासकारों की तुष्टिकरण करने वाली लेखनी को सामान्यतः चुनौती नहीं दी है। वस्तुतः भारत विश्व के प्राचीनतम देशों में से एक है। इस देश में शासन व्यवस्था, कर प्रणाली, कृषि प्रबंधन, अर्थव्यवस्था, भूमि प्रबंधन, न्याय व्यवस्था, यातायात व्यवस्था तथा सार्वजनिक निर्माण के तत्व विगत हज़ारों वर्षों से मौजूद हैं। भारत में सैकड़ों ऐसे ग्रंथ थे जो भारत की प्राचीन शासन व्यवस्थाओं एवं प्रणालियों की जानकारी देते थे। किंतु उन्हें शक, कुषाण, हूण, तुर्क एवं मुगल आदि बर्बर आक्रांताओं द्वारा जलाकर नष्ट कर दिया गया। फिर भी अथर्ववेद, मनुस्मृति तथा आचार्य विष्णुगुप्त चाणक्य का अर्थशास्त्र जैसे कुछ ग्रंथ अब भी हमारे पास उपलब्ध हैं, जो भारत देश की प्राचीनतम प्रशासनिक व्यवस्थाओं एवं प्रणालियों की जानकारी देते हैं। आधुनिक भारतीय इतिहासकारों द्वारा कहा गया है कि शेरशाह सूरी ने जीटी रोड अर्थात ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण करवाया। इससे बड़ा झूठ और कोई हो नहीं सकता। भारत भूमि के पूरब से पश्चिम तक जाने वाला यह विशाल मार्ग न केवल महात्मा बुद्ध के काल में भी अस्तित्व में था, अपितु महात्मा बुद्ध से भी हज़ारों साल पहले उपलब्ध था, जिस पर विशाल वाणिज्यिक सार्थवाह बंगाल के समुद्री तट से लेकर हिंदुकुश पर्वत की उपत्यकाओं तक विचरण किया करते थे। कौटिल्य अर्थात विष्णुगुप्त चाणक्य की पुस्तक अर्थशास्त्र के अनुसार मौर्य काल में भी भारत में आंतरिक व्यापार की सुविधा के लिए बड़े बड़े राजमार्ग उपलब्ध थे। पाटलिपुत्र से पश्चिमोत्तर को जाने वाला मार्ग डेढ़ हज़ार कोस लंबा था।
दूसरा महत्वपूर्ण मार्ग हेमवत पथ था, जो हिमालय की ओर जाता था। दक्षिण भारत के विभिन्न हिस्सों में जाने के लिए भी अनेक मार्ग बनाए गए थे। कौटिल्य के अनुसार दक्षिणापथ में भी वह मार्ग सबसे अधिक महत्वपूर्ण था, जो खानों से होकर जाता था और जिस पर गमनागमन बहुत होता था और जिस पर परिश्रम कम करना पड़ता था। केवल इसी एक तथ्य से इस बात की पोल खुल जाती है कि भारतीय इतिहासकारों ने शेरशाह सूरी के विषय में कितना पिष्टपेषण किया है और तुष्टिकरण की कैसी सीमाएँ लांघी हैं। कुछ इतिहासकारों ने तो शेरशाह सूरी को राष्ट्र निर्माता तक घोषित कर दिया है। जब हम इस विषय में विचार करते हैं तो पाते हैं कि शेरशाह ने मुसलमान प्रजा को हिंदू प्रजा की अपेक्षा अधिक सुविधाएँ दी तथा अफगानों को अन्य मुसलमानों की अपेक्षा आर्थिक एवं राजनीतिक उन्नति के अधिक अवसर उपलब्ध करवाए। शेरशाह ने हिंदुओं तथा मुसलमानों के मुकदमों का निर्णय करने के लिए अलग अलग कानून बनवाए। हिंदुओं पर जजिया पूर्ववत जारी रखा। उसके राज्य में हिंदू अपने धर्म का पालन तभी कर सकते थे जब वे जजिया चुका दें। शेरशाह ने हिंदुओं के राज्यों का उन्मूलन करने में साधारण नैतिकता का भी पालन नहीं किया और यदि राजा टोडरमल का उदाहरण छोड़ दें तो शेरशाह ने हिंदुओं को अपने शासन तथा सेना में उच्च पद नहीं दिए। ऐसी स्थिति में शेरशाह सूरी को भारत राष्ट्र का निर्माता नहीं माना जा सकता। हाँ, वह भारत में द्वितीय अफगान राष्ट्र का निर्माता अवश्य था, जिसमें इस देश के बहुसंख्य हिंदुओं के लिए बराबरी का स्थान नहीं था। फिर भी इतना अवश्य कहा जा सकता है कि शेरशाह सूरी का शासन उसके पूर्ववर्ती तुर्क सुल्तानों तथा बाबर एवं Humayun के शासन से अच्छा था। शेरशाह के शासन में उत्तर भारत के हिंदुओं पर वैसे लोमहर्षक अत्याचार नहीं हुए थे जैसे अत्याचार उसके पूर्ववर्ती अफगान शासकों के काल में हुए थे। अगली कड़ी में देखिए, अफगानों ने अपनी औरतें मुगलों की हवस बुझाने के लिए सौंप दी। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।